Sakhi Saheli.
SAKHI SAHELI सुनने वाले सभी श्रोताओं को, सखियों को Manjari Verma और नमस्कार।
प्यारी बुआ का नमस्कार नमस्कार।
और बुआ देखिए SAKHI SAHELI के मंच पर हम लोग फिर आ गए हैं लेकर के बड़े प्यारे से विषय।
हम्म।
आ,
भाई देखो ये तो हमारे श्रोता भी लिख रहे हैं कि जो आज के विषय हैं अच्छे हैं क्योंकि आज विश्व बौद्धिक संपदा दिवस है और बहुत सारी जानकारी हमारे श्रोताओं को तो है।
जी जी
कह रहे हैं कुछ और जानकारी भी मिलेगी तो ज़ाहिर है आप जुड़ चुके हैं तो हम भी आ गए हैं।
जी बिल्कुल। और आज हम बात करेंगे कि समर कैंप चुनते समय क्या सावधानी रखनी है पेरेंट्स को।
हाँ यानी कि जो बच्चों के लिए हम इस समय जो ग्रीष्मकालीन शिविर जो होता है जिसमें बच्चे तरह तरह की चीज़ें सीखते हैं वो अगर कहीं लग रहा है और बच्चों को भेजना है तो ज़ाहिर है एक मन में रहता है कि कहाँ भेजें कहाँ नहीं भेजें तो इसके बारे में कुछ हमारे सुझाव होंगे हम लोगों के है ना?
जी जी बिल्कुल, हमारे भी होंगे और हमारे साथियों के भी होंगे।
हम्म। जी हाँ।
और आज वीरांगना में हम बात करेंगे तिलेश्वरी बरुआ जी के बारे में बात करेंगे।
और आज का दिन है व्यंजन का दिन तो व्यंजन भी कुछ बताएँगे हम उसकी विधि बताएँगे है ना?
जी और कुछ जी और कुछ बुआ हमारे सभी श्रोता और सखियां भी बताएंगे व्यंजन, है ना?
हाँ बिल्कुल ज़ाहिर है हम उसे भी भाई शामिल करने की कोशिश तो करते हैं हर बार लेकिन कभी कभी भाई समय नहीं रहता है तो छूट भी जाता है तो उसका तो भाई हमें भी अफसोस तो रहता है।
बिल्कुल जी जी
खैर।
लेकिन अच्छा लगता है कि वो लिखते हैं और जी
हाँ बिल्कुल। भाई हम तो उसे नोट कर लेते हैं और कई चीज़ें हम लोगों ने कोशिश भी की है बनाने की और बना भी है तो आपके जो व्यंजन है वो काम आते हैं हमारे भी।
हम्म हम्म
तो इसी तरह से एक दूसरे से जब मिलते हैं हम तो बहुत सारे व्यंजन सीख जाते हैं और बहुत सारी बातें भी सीखते हैं।
जी
और क्या ये भी बौद्धिक संपदा में आता है?
बिल्कुल आता है। अगर किसी का अपना लिखा हुआ व्यंजन होता है, अपना बनाया हुआ जो उसको लिखते हैं, उसकी मौलिकता होती है, तो इस पर उसका अधिकार तो होता ही होता है, है ना?
हम्म। हाँ मतलब उसकी मौलिकता होती है तो हम्म। हम्म तो भाई वैसे तो पारंपरिक होते हैं लेकिन कुछ जो होते हैं हमारे साथी वो नया ईजाद करते हैं तो ज़ाहिर है कि ये उस, उनकी संपत्ति हो जाती है।
जी
और आज का दिन उन सभी के लिए बहुत ख़ास है जो ऐसा कुछ नया करते हैं कुछ ना कुछ सृजन करते हैं यानी सृजनात्मक जिनके पास शक्ति है रचनात्मक क्रियाएँ हैं और अपने प्रयासों से नई चीज़ें वो खोजते रहते हैं उनका मौलिक अधिकार होता भी है और होना भी चाहिए है कि नहीं? क्योंकि ये उनकी बौद्धिक संपदा है वो अपनी बुद्धि का प्रयोग करते हुए उसका उन्होंने अन्वेषण किया है या उसको बनाया है।
जी जी बिल्कुल
उनके कार्यों को जो है ना कि लोग जानकर प्रेरित भी होते हैं फिर ज़ाहिर है कि उसका विकास होता है धीरे धीरे वो बात फैलती है और लोग सीखते हैं। तो प्रतिवर्ष 26 अप्रैल को विश्व स्तर पर विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया जाता है। सन 1970 में विश्व बौद्धिक संपदा की स्थापना हुई थी और इस संगठन ने ही सन 2000 में 26 अप्रैल का दिन चुना यानी आज की तारीख और आज से ही विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया जाएगा, ये उन्होंने निश्चित किया था 2000 में।
बिल्कुल और जी और बुआ लोगों में रचनात्मकता और सृजनात्मकता को बढ़ावा देने के लिए इनसे जुड़े अधिकारों की क्या भूमिका है, इस बात की जागरूकता फैलाने के लिए आज का दिन बड़ा खास महत्व रखता है।
हाँ।
और विश्व बौद्धिक संपदा का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। भारत में सन 1975 में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का सदस्य बना था भारत जो था हमारा देश, और विश्व बौद्धिक संपदा संयुक्त राष्ट्र की पुरानी एजेंसियों में से एक है।
हम्म।
और बौद्धिक संपदा वो है जो हम रचनात्मक कार्य करते हैं, उसमें सिर्फ हमारा हक होता है, यानी किसी व्यक्ति या संस्था द्वारा बनाई हुई सृजित की रचना, संगीत, साहित्य कृतियाँ, आविष्कार, कला या डिजाइन या उसकी होगी जिसने उसे बनाया है, वो उसकी बौद्धिक संपदा कहलाएगी।
हाँ, जैसे कि मतलब हम कुछ लेख लिखते हैं, कोई भी लेखन की सामग्री है, कहानी है, कविताएं हैं ना, तो लेखक की अपनी रचना है तो उसमें उपन्यास भी आ जाता है, ये उनकी संपदा कहलाती है।
जी। जी। जी।
और इस तरह की बौद्धिक संपत्ति को बचाए रखने के लिए कुछ नियम, कायदे, कानून, अधिकार भी बने हुए हैं जिनको हमें जानना चाहिए और उन अधिकारों का उपयोग करके अपनी बौद्धिक संपदा की सुरक्षा करना चाहिए, जिससे कोई और चुरा ना सके, नकल ना कर सके। और भाई जाहिर है कि फिर क्योंकि हमारा हक है उस पर ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
अक्सर ऐसा होता है कि उसकी नकल कर लेते हैं तो फिर उसकी जब हमारे पास अधिकार होंगे तो फिर कैसे करेगा।
हाँ। हाँ, जैसे हमने किसी को कहानी सुनाई और उन्होंने अपने नाम से छाप दी पूरी पूरी कहानी, या आपने पढ़ने के लिए दिया और उन्होंने कर लिया।
जी। जी। हम्म।
अब इसीलिए अक्सर देखा होगा कि लिखा रहता है कि इसके सर्वाधिकार सुरक्षित हैं, इसका कोई भी अंश आप बदल कर भी नहीं प्रकाशित कर सकते।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं, यही है बौद्धिक संपदा, है ना।
जी। और विश्व बौद्धिक संपदा के अधिकारों की बात करें तो जैसे कॉपीराइट, पेटेंट है, ट्रेडमार्क है, डिज़ाइन आदि है और औद्योगिक मार्क भी हैं। कॉपीराइट के अंतर्गत जिन रचनाकारों के उनके साहित्यकार या कलात्मक कार्य हैं उनकी सुरक्षा के लिए ये अधिकार हैं।
हम्म।
जैसे किताबों से लेकर संगीत, फिल्म, मूर्तिकला एवं कंप्यूटर के प्रोग्राम हैं। इसके साथ साथ डेटाबेस, विज्ञापन है, मानचित्र और तकनीकी ड्राइंग भी इस इनके अधिकारों में आते हैं।
अधिकार में आता है।
जी। और कॉपीराइट में हमें सुरक्षा मिलती है हमारे काम की, उसका कोई यदि दुरुपयोग करता है तो उस पर कार्रवाई हो जाती है।
जी हाँ, ट्रेडमार्क एक संकेत है जो कि उद्यम की वस्तुओं और सेवाओं को अन्य उद्यमों से अलग करने में सक्षम है। ट्रेडमार्क प्राचीन काल से चला चला आ रहा है, जब कारीगर अपने उत्पादों पर अपने हस्ताक्षर या चिन्ह लगाते थे, है ना। क्षेत्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर ट्रेडमार्क ऑफिस में जाकर हम रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, पंजीकरण करवा सकते हैं। और ये जो है पंजीकरण की इसकी कुछ खास अवधि होती है जो अलग अलग वस्तुओं पर अलग अलग होती है। तो अगर आप कुछ करने जा रहे हैं, है ना, कोई भी वस्तु का निर्माण करने जा रहे हैं, उत्पादन करने जा रहे हैं, तो जाहिर है कि आपको इसकी पूरी जानकारी होना ही चाहिए, है ना।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बुआ। और पेटेंट की बात करें तो वो एक एक आविष्कार के लिए विशेष अधिकार है। नई नई खोजों के लिए ये दिया जाता है जो किसी वस्तु का एक नई नई तकनीकी समाधान करता है, यानी जो हमने बनाया है उसको पेटेंट करवा सकते हैं। इस तरह से वो आविष्कारकर्ता के नाम से दर्ज हो जाएगी और यदि कोई उसका इस्तेमाल करता है तो उसके नाम से ही कर सकेगा।
हम्म इसी तरह से कंपना जो कंपनी होती है ना, उनका भी कोई डिज़ाइन होता है।
तो जी।
यानी कि जैसे कि हम कार्ड बनवाते हैं, कोई लोगो होता है या कोई उनके प्रचार प्रसार के लिए उन्होंने कोई टैगलाइन दी होती है ना, जैसे कहते हैं, तो वो सारी चीज़ें उनकी अपनी होती हैं, रंग होती हैं, विशेष रेखाएँ होती हैं, प्रतीक चिन्ह होते हैं, जिसको देखकर हम सीधे समझ जाते हैं अच्छा ये वाली कार है या अच्छा ये होटल है है ना, या ये खाने की वस्तु है।
जी। जी। बिल्कुल।
तो ये चीज़ें जो होती हैं वो उनका कहते हैं पर्याय बन जाती हैं कि ये चिन्ह आपने देखा और आप समझ गए।
जी।
तो वो इसीलिए बनाते हैं और इसलिए ज़ाहिर है कि वो चाहते हैं कि उस पर उनका एकाधिकार हो, कोई और उसको चुराए ना या उसकी कोई कॉपी ना कर ले।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें होती हैं।
यानी लोगों बहुत हम लोग को बहुत सारे लोगों याद भी रहते हैं ना कि इस तरह से।
हाँ तो भाई इसीलिए तो बनाए जाते हैं ना।
जी।
तो भाई जो ये इसको कहते हैं ना आईपी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, तो ये चीज़ें बिल्कुल अलग चीज़ हैं, इनको समझना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
इस बारे में हमारे बहुत सारे साथियों ने भी जानकारी भेजी है। तो भाई देखो, हम जो भी चीज़ बनाते हैं ज़ाहिर है कि हमें उससे बहुत मोह होता है या प्यार रहता है ना, क्योंकि भाई हम बनाते हैं तो कहीं ना कहीं जुड़ाव रहता है, कहीं ना कहीं लगेगा ही, बिल्कुल लगना भी चाहिए।
हम्म। जी। लगे ही रहता है। जी।
आ, लेकिन इसीलिए तो इतने अधिकार दिए हैं कि कोई और उसका हनन न करे, जो आपने बनाया वो आपका ही रहे, है ना।
बिल्कुल। और
तो भाई हमारे बहुत सारे साथियों ने कुछ लिख लिख कर भेजा है ना, जैसे जी।
हाँ, एक संदेश है बुआ कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस हर साल छब्बीस अप्रैल को किसी के जीवन में बौद्धिक संपदा के महत्व को दर्शाने के लिए मनाया जाता है। हर साल 26 अप्रैल को हम नवाचार और रचनात्मकता को बढ़ावा देने में बौद्धिक संपदा आईपी अधिकारों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाते हैं।
तो भाई ऐसे ही बहुत सारी बातें सभी साथियों ने लिखी है। बौद्धिक संपदा नव प्रवर्तन सृजनात्मक विचारों को कुशल उन्नयन कर अर्जित की जा सकती है। हम सबके पास समान योग्यता नहीं है, लेकिन हमारे पास अपनी प्रतिभा को विकसित करने के लिए समान अवसर है। आ, अपने विचार बदलकर जिंदगी बदला जा सकता है। अपने अंदर की ताकत को जन कर जानकर भविष्य का हम स्वयं निर्माण कर सकते हैं। बौद्धिक क्षमता, चेतना, रचनात्मकता, नए विचार करने की विचारशीलता, दूरदृष्टि का गुण, खुले दिमाग रखने का गुण, clear vision, clear mission, innovative attitude, लक्ष्य, ईमानदारी, निरंतरता। इन्होंने सारे गुणों की बात की है कि युवाओं में डेवलप समाज, माता पिता, स्कूल, कॉलेज ही कर सकते हैं। आज का ये दिन पुनः इन बातों पर गौर करने का अवसर प्रदान करता है। तो भाई ये इन्होंने बहुत अच्छी बात कही है कि ये तो है कि हमारे पास जो अधिकार है, लेकिन हम अपनी सृजनात्मकता, सृजनशीलता कैसे और बढ़ाएं, इस बारे में भी हमें ध्यान करना चाहिए, है ना, ताकि हम इस अधिकार का प्रयोग कर सकें, है ना।
जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बुआ, बिल्कुल कर सके। और बुआ एक संदेश और है, लिखते हैं कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 2023 दुनिया भर की सभी प्रतिभाशाली महिलाओं को मनाने का अवसर है।
हाँ।
आईपी में लैंगिक समानता की दिशा में काम करें और हर जगह महिलाओं और लड़कियों की प्रतिभा और रचनात्मकता को उजागर करें।
हम सब मिलकर एक बेहतर कल का निर्माण कर सकते हैं।
देखो भाई लैंगिक समानता की जहाँ तक बात है, हमें नहीं लगता कि कहीं पर भी ऐसा है, असमानता की बात है।
जी।
अधिकार सबको बराबर से मिले हैं। हो सकता है कि हम बहनों को थोड़ी सी इसकी जानकारी कम हो।
जी।
और वैसे भी अगर प्रतिशत देखें तो हमें लगता है कि ये ज़्यादा प्रकाशन वगैरह ये लोग करवा लेते हैं या बाज़ार इनको ज़्यादा मिल जाता है पुरुषों को, हमारे भाइयों को।
जी।
तो समानता की बात जो है वो तो ठीक है, आप बात उठा रही हैं, कहीं ना कहीं आपने महसूस किया होगा, लेकिन मंजरी बिटिया हमें ऐसा लगता है कि इसमें कहीं कोई भेदभाव नहीं है।
जी। भेदभाव नहीं, आजकल तो सब बराबर हैं, सब आगे आ रहे हैं, महिलाएँ लड़कियाँ भी खूब आगे आ रही हैं इस
अगर हम हाँ बिल्कुल। खूब आगे आ रही हैं और उनको पूरे अधिकार मिले हुए हैं कि अगर आपकी कोई प्रॉपर्टी या आईपी कोई और ले लेता है तो अगर जैसे कि किसी पुरुष भाई को हमारे हक है कि वो लड़ाई लड़े तो वैसे हमारी बहनें भी लड़ सकती हैं।
जी। बिल्कुल।
सबके लिए अधिकार समान है, न्याय समान है है ना?
हम्म। बिल्कुल। और आज हमारी जो वीरांगना है तिलेश्वरी बरुआ, इनके बारे में भी हम बात करते हैं कि बुआ स्वतंत्रता आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी में एक और वीरांगना का नाम जुड़ गया।
हम्म।
बारह वर्षीय तिलेश्वरी बरुआ एक ऐसी शख्स थी जिन्होंने इस बात का उदाहरण प्रस्तुत किया कि महिलाएँ अपने अधिकारों की मांग करने एवं अपने देश की आज़ादी के लिए लड़ने में सक्षम हैं और इसके लिए कोई भी कीमत चुकाने में तैयार हैं। तिलेश्वरी बरुआ का जन्म असम के ढेकुली ढेकियाजुली जिले के निज बोर गांव में भाबाकांत बरुआ नामक एक कृषक परिवार में हुआ था और आप अपने पिता की पहली संतान थी।
मतलब भावाकांत बरुआ के।
जी।
हम्म। तिलेश्वरी कम उम्र से ही अपने आसपास उठ रही आज़ादी की जो महक है ना, उसे महसूस कर रही थी। बहुत संवेदनशील थी और जब भी वे स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े नेताओं के गाए गीत सुनती तो ज़ाहिर है कि उन्हें में ये सुनकर अपने साथियों के साथ पूरे जोश से गाती थी। वो जज्बा इनके अंदर जो कहते हैं ना कि हिलोरे मारने लगता था और इतना जोश उनके में आ जाता था कि फिर ज़ाहिर है कि आगे वो सामने दिखाई पड़ा। वक्त बीत रहा था। तिलेश्वरी बरुआ सन 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के समय उसमें शामिल होने चल दी। गांधी जी ने महिलाओं को इस आंदोलन में हिस्सा लेने के लिए प्रोत्साहित किया। उनका मानना था कि महिलाएँ अपने स्वभाव के कारण इस अभियान में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे सकती हैं।
जी, और इनमें से कई महिलाएँ मृत्यु वाहिनी यानी आत्मघाती दस्ता नामक एक समूह की सदस्य बनी। महिलाओं का दृढ़ संकल्प था कि वे राष्ट्रीय ध्वज पुलिस थानों पर फहराना चाहते थे, चाहे जीवन रहे न रहे। अब इसमें महज 12 साल की उम्र में निडर तिलेश्वरी बरुआ मृत्यु वाहिनी में शामिल हो गई और देखते ही देखते स्वतंत्रता सेनानियों के जुलूस पुलिस थानों पर ध्वज फहराने के लिए निकल पड़े।
देशभक्ति के गीत जो है गूंज उठे, नारे गूंज उठे। 20 सितंबर हम बात कर रहे हैं तिलेश्वरी बरुआ की। तो ज़ाहिर है कि जब वो ध्वज फहराने के लिए निकल पड़े उनका दस, दस्ता, तो सभी तरफ़ एक पूरा माहौल बन गया। देशभक्ति के गीत गूंज रहे थे, नारे गूंज रहे थे। 20 सितंबर सन 1942 को मनबर नाथ के नेतृत्व में ये जो आत्मघाती दस्ता था, उसकी महिलाएँ जो हैं ढेकियाजुली पुलिस थाने पहुँची। पुलिस अधिकारियों ने उन्हें ज़ाहिर है कि रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो नहीं मानी। तिलेश्वरी उस जुलूस का हिस्सा थी। वे मार्च कर रही थी, तभी पुलिस बल ने एक सेवक को झंडा फहराने के लिए रोका और नहीं मारने पर उन्होंने गोली मार दी।
और तब अन्य सेवकों ने पीछा किया। तिलेश्वरी भी तिरंगा लिए साथ में थी। वे भी तिरंगा फहराना चाहती थी। तिलेश्वरी तीन चार सेवकों के साथ उनका अनुसरण करती जा रही थी, जो स्थानीय मृत्युवाहिनी के प्रमुख थे। उनके शहीद हो जाने पर एक एक करके कई साथियों ने थाने के ऊपर चढ़ने की कोशिश की, लेकिन उनको भी पुलिस की गोली का निशाना बनना पड़ा। कुमोली देवी और मोहीराम कोच जो उस दल के सेवक थे, उन्हें भी गोली लगी और चौथी गोली तिलेश्वरी बरुआ को लगी, क्योंकि वे भी चढ़कर तिरंगा फहराना चाह रही थी।
तो भाई ये जज्बा था, आगे लोग जो हैं वो शहीद हो रहे थे, लेकिन ये घबराई नहीं और उन्होंने पूरा प्रयास किया और इस तरह से कम उम्र में ही तिलेश्वरी बरुआ ने देश की स्वतंत्रता के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। महात्मा गांधी के करो या मरो के आह्वान पर कई सौ सत्याग्रही इस मिशन के लिए जुट गए थे। उस समय तिलेश्वरी बरुआ को गोली लगी थी, उनके मुंह में वंदे मातरम की हुंकार निकल रही थी। इतने साहस और जोश का जज्बा ही देश की आज़ादी के दीवानों का था। एक एक करके बलिदान जिन्होंने दिया, उन्हीं की वजह से देश आज आज़ाद है और जाहिर है कि देश स्वतंत्रता से आगे बढ़ रहा है और हम विकास की ओर आगे बढ़ रहे हैं। ऐसे वीर कम उम्र की बाला वीरांगना को शत शत नमन है।
नमन करते हैं। और बुआ बहुत अच्छा लगता है ना जब ऐसी वीरांगना की हम कहानी पढ़ते हैं तो खुद भी प्रेरित हो जाते हैं।
हम्म बिल्कुल।
हम्म, तो बुआ देखिए अब गर्मियों की छुट्टियां तो बच्चों की शुरू ही हो चुकी हैं, तो ऐसा लगता है ना कि गर्मी की छुट्टियों में बच्चे भी चाहते हैं कि हम कहीं जाएं, घूमने जाएं, और पेरेंट्स चाहते हैं कि अगर इस बार घूमने नहीं जा पा रहे हैं तो फिर भाई बच्चों को कुछ कैंप ज्वाइन करा देते हैं, समर कैंप जिसे कहते हैं।
हम्म बिल्कुल। हाँ ना। देखो केवल कैंप हो चाहे नहीं हो या कहीं घूमने जा भी रहे हों, तो ये जो कैंप होते हैं, ये जो शिविर लगते हैं बच्चों के लिए ख़ास तौर से, वो विशेष रूप से बच्चों के लिए लगते हैं।
जी।
उन्हीं के हिसाब से उन कार्यक्रमों की जो परियोजना बनाई जाती है और उसी तरह से उसका पूरा परिकल्पना रहती है।
जी।
तो जाहिर है कि उसमें उनको बहुत कुछ सीखने को मिलता है और अपनी उम्र के लोगों के साथ उनको ज़्यादा मज़ा आता है, हमें लगता है कहीं ना कहीं।
बिल्कुल।
तो अगर मौका है तो आपको इसमें ज़रूर भेजना चाहिए।
बिल्कुल। और समर कैंप में जो बच्चे होते हैं वो अपने रुचि के अनुसार अ, सीखना काम कर सकते हैं और नए नए अनुभव भी उन्हें वहाँ पर मिलते हैं।
काम कर सकते हैं, हाँ।
जैसे किसी बच्चे को पसंद होता है कि डांस पसंद है, किसी को खेलने में रुचि है, कोई कुछ स्विमिंग करना चाहता है, तो इस तरह से अपने जो उसके बच्चों के शौक होते हैं उनको वो उसी तरह के कैंप पसंद करता है।
हाँ। रुचि है।
तो अगर आपका बच्चा आपको बता देता है और नहीं बता पाता है तो आप उससे पूछ ही लीजिए कि आप किस में जाना चाहते हैं।
हाँ। यानी कि अ, हर तरीके के जो होते हैं ना वर्कशॉप्स भी होती हैं, कार्यशालाएं होती हैं, जैसे नाटक की होती है, गाने की होती है, नृत्य की होती है, जैसे तुमने बताया, ऐसे ही ड्राइंग की होती है।
जी। हम्म। जी।
या खेल की हुई या स्विमिंग के लिए है, तो आप इस बात का ध्यान रखें कि बच्चे की रुचि किसमें है। वो चाहता है स्पोर्ट्स में और हम उसको भेज दें गायन में तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, है ना?
बिल्कुल, बिल्कुल, तब तो उसका मन ही नहीं लगेगा।
हम्म बिल्कुल।
तो कहना चाहिए कि इस तरह से ध्यान रखना चाहिए और उसका स्किल डेवलपमेंट भी होता है, जब अपने रुचि के अनुसार हो जाता है, बच्चे बोर भी नहीं होते हैं, यानी वो नई-नई चीज़ें वहाँ पर जा कर के सीख जाते हैं।
जी।
और जैसे कि भाई रोलर है, स्केटिंग है, ये सब सीखना, क्रिकेट का किसी को शौक होता है तो वो भी उस तरह से भी चीज़ों को सीख सकता है। और समर कैंप का जो चयन करना होता है उसको ध्यान रखना ये है कि उसमें एज ग्रुप के अनुसार आप उसको चयन करें कि जिसमें कि उसके अंतर्गत जी।
हाँ। मतलब हर उम्र के होते हैं। अब जैसे कि दस से चौदह वर्ष के बच्चों का अगर है और आपका बच्चा छः आठ साल का है तो ज़ाहिर है कि उसमें वो सामंजस्य स्थापित नहीं करवा पाएगा। या बहुत तेज़ भी है तो वो बात नहीं आती है। एक तो हम उम्र लोगों के साथ मज़ा आता है, एक दो साल आगे पीछे तो ठीक है, लेकिन अगर ज़्यादा आगे पीछे हो।
जी।
अच्छा, फिर हम जो परियोजना की बात कर रहे हैं, उन्होंने जो योजना बनाई है वो उस उम्र के हिसाब से बनाई है, तो कहीं ना कहीं जो बच्चा है आपका अपने आप को उसमें फिट नहीं महसूस करता है, है ना?
जी। बिल्कुल, मालूम पड़ा आपस में बुआ उनमें झगड़ा होने जगह लड़ाई झगड़ा होने लगा।
नहीं, उसको अच्छा ही नहीं लगेगा।
हाँ, बिल्कुल।
या तो लड़ाई झगड़ा तो बात की बात है, उसको लगेगा कि हम यहाँ क्यों आए हैं, जिसको कहते हैं ना ऑड मैन आउट, तो उसको लगेगा कि हम यहाँ क्यों खड़े हैं, हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
हाँ। हाँ, फिर वो चीज़
या अपनी उम्र से कम वाले अगर कैंप में चले गए तो उसके लगता है कि लाओ हम ही क्लास ले लेते हैं इससे अच्छा तो।
हाँ, तो जी।
तो इसलिए उम्र का ख्याल करना बहुत ज़रूरी है, है ना?
बिल्कुल, और माता-पिता को विशेष तौर पर अपने बच्चों के बारे में ये पता रहे कि उन्हें मतलब इस गर्मी की छुट्टी में वो क्या करना चाहते हैं, उनकी दिलचस्पी है भी या नहीं है, या ज़बरदस्ती उन्हें भेजा जा रहा है, ऐसा भी नहीं करना चाहिए।
हम्म।
क्योंकि बच्चे कभी-कभी चाहते हैं कि नहीं हम घर में ही रह के अपने मनपसंद के खेल खेलें, तो तो उस तरह से भी हमें उनका ध्यान रखना होता है।
हाँ, ये बात भी सही है।
और बुआ परफेक्ट समर कैंप को चुनना बड़ा चैलेंजिंग होता है कि बच्चे आपका छोटा है या बड़ा है तो किस हिसाब से करें, तो ये भी माता-पिता के लिए बड़ा चैलेंजिंग हो जाता है।
हम्म। हाँ, तो भाई देखो ऐसा तो है कि ये चुनौतीपूर्ण है, लेकिन जैसे हमने दो तीन पॉइंट बताए उसका अगर ख्याल रखेंगे तो पहले तो वहीं पर आपकी समस्या का निदान हो जाएगा, यानी कि मतलब उम्र का ध्यान रखें, कैसा कैंप है, बच्चे की रुचि क्या है।
हम्म।
फिर उसमें जो अब बात आती है कि समर कैंप जो लग रहा है, ये तो हो गई आपने जो दो चीज़ों का चुनाव कर लिया, ऐसे हमारी इसमें हमारे साथी ने लिखा है गर्मी की छुट्टियों में समर कैंप बच्चों के स्किल डेवलपमेंट करने के लिए काफ़ी फायदेमंद है।
जी। हम्म।
समर कैंप का चुनाव करते समय बात ध्यान में रखनी चाहिए कि वहाँ सफाई की व्यवस्था कैसी है, प्राथमिक चिकित्सा की व्यवस्था कैसी है तथा मेरे बच्चे में किस प्रकार के गुण हैं, क्या वो इसमें उत्सुकतापूर्वक भाग ले सकेगा या नहीं। इन सभी बातों का ख्याल रखते हुए ही बच्चों को समर कैंप में प्रवेश दिलाना चाहिए। समर कैंप बहुत दूर नहीं होना चाहिए जिससे कि आने जाने में समय बर्बाद हो जाए।
जी। और बुआ समर कैंप में जो बच्चे जाते हैं तो वहाँ पर टाइमिंग पर भी ध्यान देना चाहिए कि जिस समय बच्चा ज़्यादा खुशी-खुशी सीख सकता है।
हाँ। जी। हाँ।
जैसे कि बच्चों की आदत होती है कि सुबह देर तक सोने की होती है और रात में फिर देर तक सोते हैं वो, मतलब देर से उठना, ऐसे जागना, इस तरह की आदतें होती है बच्चों में।
सोने के, हाँ।
अगर बच्चा आपका सुबह जल्दी उठ जाता है तो उसको लगता नहीं हम सुबह जा सकते हैं समर कैंप में, तब तो ठीक है उसके लिए।
लेकिन तुमको ऐसा नहीं लगता कि अगर बच्चों बच्चे जो देर तक सोते हैं उन्हें अगर सुबह वाले समर कैंप में भेज दिया जाए तो वो फटाफट उठ जाएँगे अपने आप।
जी। हाँ, वो बात जी बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल सही है बुआ।
तो ये प्रयोग भी किया जा सकता है है ना? हम्म। और हो सकता है कि ये पंद्रह दिन एक महीने वाला जो प्रयोग है उसकी वजह से बच्चे की आदत ही बदल जाए, है ना?
ये भी बहुत अच्छी बात है।
तो बिल्कुल किया जा सकता है।
जी जी।
तो बहुत सारी चीज़ों में, क्योंकि ये अगर उससे पहले बहुत ज़रूरी है, हमारे एक साथी ने भी लिखकर भेजा है कि चुनने से पहले इस बात का पता लगाएँ कि क्या आपका बच्चा कैंप के लिए तैयार है है ना?
जी। जी।
और वास्तव में दिलचस्पी रखता भी है या नहीं, जैसे तुमने कहा था ना कि जाना चाहता है कि नहीं हो सकता, घर में रहना चाहे।
हम्म हम्म।
इन्होंने लिखा है कि बच्चे को ज़बरदस्ती समर कैंप भेजने के बजाय उसे मानसिक तौर पर तैयार करें। समर कैंप के फ़ायदे बताकर आप अपने बच्चे को उससे, उसके पहले समर कैंप के लिए तैयार कर सकते हैं। तो अगर ये तैयार है तब आप समय का जो है चुनाव करने के लिए ज़्यादा परेशान न हो।
हम्म उस बिल्कुल।
और कभी कभी तो बच्चे खुद बेताब रहते हैं कि नहीं नहीं हमको जाना है। वो खुद सारी जानकारी लेकर आते हैं कि हमारा फलाना दोस्त जा रहा है, हमारी फलानी मित्र जा रही है, हमारी सहेली जा रही है, तो हमें जाना ही है।
जाना है। जी जी जी। हम्म।
फिर हमें लगता है कि समय का उतना ध्यान रखने की आपको ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
लेकिन हाँ, ज़ाहिर है कि दिन में अगर है कहीं तब आप एहतियात ज़रूर बरतिए, है ना?
बिल्कुल। और बच्चे को ये भी हम गाइड कर सकते हैं ना कि वहाँ पर जाओगे तो बहुत सारे बच्चे मिलेंगे साथ के, खेल खेलोगे तो मज़ा आएगा, वहाँ पर कहानियाँ होंगी, बहुत सारे अनुभव मिलेंगे, तो बच्चे में रुचि जग जाएगी वहाँ पर जाने के लिए।
और कहानी नहीं हुई तो?
आ, कुछ ना कुछ तो कहानी फिर बच्चों की बन जाती है। फिर
हाँ, फिर ये हो सकता है कि हम भी साथ में चले जाएँ और बच्चों को कहानियाँ सुनाने लगे।
<laughs> जी।
तो भाई लेकिन ये है कि ध्यान तो रखना चाहिए कि बच्चे की रुचि क्या है।
बिल्कुल।
हम्म।
हम्म और समर कैंप जाने के फ़ायदे भी बच्चों को बताना चाहिए कि वहाँ पढ़ाई का प्रेशर नहीं होता है, वहाँ पर आप खेलेंगे और खेल खेल में कहानियाँ कविताएँ आप को याद हो जाएँगी और आपका मनोरंजन भी होगा और ज्ञान भी बढ़ेगा और कई बार जो छुपे हुए गुण होते हैं वो भी आपके निकल के वहाँ पर आ जाएँगे। तो इस जी।
बिल्कुल सही बात है। तो इसके लिए भी समर कैंप में बच्चों को ज़रूर भेजें, लेकिन चुनते समय इस बात का ख्याल रखें, जैसे हमारे साथी ने लिखा था कि बहुत दूर नहीं होना चाहिए कि जाने आने में समय बर्बाद हो रहा है। अब आपको ये देखना है कि आप प्रतिदिन जाना आना है या वहीं रहना है।
हम्म।
कई तरीके के होते हैं।
जी।
एक ऐसा भी होता है कि जहाँ पर पंद्रह दिन के लिए भेज दिया, बच्चे गए घूम घाम के आए, कहीं उन्होंने लगाया शिविर जैसा और फिर उसके बाद पूरी तरह से वापस आ गए। एक होता है कि उसको जैसे कार्यशाला कह सकते हैं, जिसमें कि आपको प्रतिदिन जाना है, जो हमने जैसे कहा नृत्य की हो या किसी और चीज़ की हो, तो इस तरीके की है।
जी।
किस तरह की है ये आपको देखना है। क्या आपका बच्चा आपके बगैर रात में रह पाता है कि नहीं, तब आपको उस हिसाब से उसका चुनाव करना होगा कि आप किस तरह के कैंप में भेज रहे हैं और बच्चे की आदत क्या है, है ना?
बिल्कुल। और वो बच्चों का जो समर कैंप में जाते हैं तो उनका आपस का व्यवहार भी बनता है, आपस में दोस्ती होती है, नए नए दोस्त बन जाते हैं।
जी
तो एक तरह से आप जो बच्चे जल्दी नहीं घुलते हैं तो उनको भी ये फ़ायदा हो जाता है कि वहाँ पर जाने से धीरे धीरे वो एक दो दिन में घुलना शुरू कर देते हैं।
हाँ,
तो कई बार होता है, देखा जाता है कि वो दोस्ती उनकी बहुत समय तक चलती है।
बिल्कुल
तो इस तरह से बच्चों को मानसिक रूप से हम प्रेरित कर सकते हैं।
प्रेरित कर सकते हैं। इसके बाद जहां आप समर कैंप में भेज रहे हैं वो स्थान आप देखें। पहली बात जैसे हमारे साथी ने लिखा था, साफ सुथरा है कि नहीं, वहाँ फर्स्ट एड की व्यवस्था है कि नहीं, आग बुझाने वाले उपकरण है या नहीं है, क्योंकि गर्मी है, बहुत जल्दी आग लगती है।
जी।
तो इन सारी चीज़ों को देखने के बाद आप ये भी देखें कि वो स्थान कितना बड़ा है और कितने बच्चों को उन्होंने बुलाया है।
जी।
तो वो स्थान ऐसा तो नहीं कि बहुत कंजस्टेड हो रहा है, वहाँ ज़्यादा भीड़ है, तो ये अनुपात सही है या नहीं, है ना?
बिल्कुल।
या एक कमरे में चार बच्चे रह रहे हैं, अगर कमरे में रह रहे हैं, रात में रुक रहे हैं तो कितने बच्चे हैं, क्या व्यवस्था है सोने की, जो वहाँ पर केयर टेकर है जो उनकी देखभाल कर रहा है वो कैसा है, उनका व्यवहार कैसा है, या उनको खुद कितना अनुभव है समर कैंप लगाने का, है ना?
जी। बिल्कुल।
तब आप भेजें बच्चे को समर कैंप में। इस बात की जानकारी ज़रूर रख लें और किसी से जिस जो जा चुका है पहले उनके कैंप में उनसे बात कर लें कि किन किन चीज़ों की कमी है यहाँ, कौन कौन सी चीज़ें अच्छी हैं, है ना?
जी। बिल्कुल। और इस तरह से तो बहुत सारी जानकारी मिल जाएगी बच्चों को भी।
बिल्कुल।
तो बुआ देखिए भाई अब व्यंजन की बारी आ गई है।
हाँ, आ गई है क्योंकि भाई ये मौसम ऐसा है कि मन करता है कितना ही पानी पी लें।
जी।
और एक बात तो है कि पानी पीते भी रहना ही चाहिए क्योंकि शरीर में जो है पानी की कमी ना हो, क्योंकि इससे मतलब क्या कहें समस्याएँ भी होती हैं और अपने आप में ये जानलेवा भी कभी-कभी हो जाता है, है ना?
जी। बहुत सारी समस्याएँ शुरू हो जाती हैं। जी। तो देखिए हमारी एक सखी ने लिख के भेजा है ग्रेप स्पंज, अंगूर का शरबत। अंगूर का शरबत बनाने के लिए हमें एक कप अंगूर, पाँच से दस पुदीने की पत्तियाँ, आधा चम्मच भुना जीरा, काला नमक स्वाद अनुसार, बर्फ कुटी हुई नींबू का रस एक चम्मच। और इसकी विधि है अंगूर, पुदीने की पत्ती, जीरा और काला नमक को पहले मिक्सी के जार में अच्छी तरह पीसकर छन्नी की सहायता से छान लेना है।
हम्म।
इस रस को गिलास में डालते हुए ऊपर से नींबू का रस और बर्फ डालकर इसको आपको सर्व करना है। शीतलता प्रदान करने वाला पेय तैयार है। बड़ा झटपट बन गया बुआ ये तो।
है ना?
हम्म।
अच्छा देखो ये ये बड़ी ख़ास बात है, इसीलिए ये ज़्यादा आसान है और ज़्यादा शीतलता भी प्रदान करेगा क्योंकि जो बनाएगा उसके भी पसीने निकलने की संभावना बिल्कुल नहीं है।
जी। संभावना नहीं, बिल्कुल नहीं।
और ऐसे ही हमारे एक साथी ने लिखकर भेजा है, हमारे भाई ने लिखकर भेजा है नारियल पानी पॉप्सिकल। तो इसे बनाना भी बहुत आसान है।
जी।
सामग्री जो है उसमें इन्होंने लिखा है कि चार कप के करीब जो है ताज़े नारियल का पानी ले लीजिए, ताज़े कटे फल जैसे तरबूज, खरबूजा, अनानास, अनार के दाने या जो भी फल आपके पास हों और जो आपको पसंद हो वो ले लीजिए। कुल्फ़ी बनाने का सांचा ले लीजिए। तो कटे हुए फलों, पहले फलों को धोकर अच्छे से जो छीलने वाले हैं उन्हें छील कर काट लीजिए और फिर फलों को सांचे में डाल दीजिए।
जी।
इसको बहुत ज़्यादा नहीं भरना है, ऊपर से करीब एक अंगुल कम भरें। और उसके बाद अब नारियल पानी सांचे में जो है ना, नारियल पानी को सांचे में भर दीजिए, जो जगह बची है उतना वो भर जाए।
जी।
और सांचे को बंद कर दीजिए, फ्रिज में जमने के लिए रख दीजिए। जमने के बाद पेप्सिकल को खाने सांचे से निकालिए और खिलाइए, खाइए। तो ये तो है, ये हमें लगता है कि बड़ी पौष्टिक सी चीज़ है क्योंकि न तो इसमें शक्कर डाला गया है, न कोई भी बाहरी नमक, शक्कर।
क्या बात है। जी। इसको बना के देखा जा सकता है ना बुआ, खाया जा सकता है।
हाँ बिल्कुल बनाना चाहिए, वाकई बहुत फ़ायदे की चीज़ है। और मतलब हमें लगता है कि बहुत ही सारी चीज़ें इसमें प्राकृतिक रूप से।
गर्मी में नारियल भी हाँ नारियल की बात करी इन्होंने तो बहुत अच्छी सी व्यंजन विधि है।
जी।
तो बुआ अभी और व्यंजन पढ़ें कि पहले एक गीत सुन लिया जाए?
हाँ सुन लेंगे, पहले गीत सुनेंगे क्योंकि कच्चे पपीते का रायता भी जो है वो भी फ़ायदे की चीज़ है।
तो पहले रायता बता ही दीजिए।
हमारे साथी ने बहुत एहतियात के साथ इसको लिखकर भेजा है। एहतियात हम बाद में बताएँगे। उन्होंने लिखा हल्का सा पका है तो भी इसका रायता बहुत ही लजीज होता है, पेट के लिए भी बहुत अच्छा है।
जी।
कच्चे पपीते को छिलका हटाकर धोकर उसे कद्दूकस कर लीजिए। आप इसे बारीक काट भी सकते हैं। नमक वाले पानी में इसे उबाल लें। उबलते हुए पपीते को ठंडा होने पर हाथों से निचोड़कर किसी कटोरे में रख लीजिए, चाहे तो स्टील में चाहे तो शीशे के उसमें रख लीजिए। ज़ीरा, धनिया, सूखी लाल मिर्च और सूखा रोस्ट कर लीजिए इन सब चीज़ों को और इसे पीस कर पाउडर बना लीजिए।
जी।
अब उबले हुए पपीते और दही को मिला लीजिए, मतलब पपीता ठंडा हो जाना चाहिए। और इसी अनुपात में इसे रोस्टेड भुना पिसा हुआ मसाला, काला नमक, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, धनिया पत्ती भी मिला दें। नमक टेस्ट कर लें क्योंकि इसे उबालते समय भी नमक डाला गया था, तो जाहिर है कि आप उसका संतुलन देख लीजिएगा। ऊपर से इसमें एक छोटी चम्मच सरसों का तेल मिला दें। वैसे तो इसमें एक छोटी चम्मच राई पीस कर डाला जाता है, पर गर्मी बहुत होगी तो सरसों राई उसे ज़्यादा खट्टा कर देगी। सरसों का तेल पसंद है तो उसमें आप सरसों मिला दें। लाजवाब लाजवाब स्वाद मिलेगा। फ्रिज में रख दीजिए। ठंडा रायता गर्मियों में खाने को स्वादिष्ट बनाता है। जॉन्डिस और लिवर के रोगियों को बहुत फ़ायदा करता है, पर इसमें तब तेल ना डालें। ये बहुत अच्छी इन्होंने बात बताई है।
बिल्कुल।
इन्होंने और भी बातें बताई हैं कि रायता प्यार से बनाएं, ठंडे मन से बनाएं।
हाँ।
वैसे तो सारे खाने को बहुत प्यार से बनाना चाहिए, खाएं खिलाएं, पर कृपया करके इसे फैलाएं नहीं। तो भाई इस बात का खास ख्याल रखिएगा।
जी। बिल्कुल बिल्कुल ध्यान रखेंगे। और बुआ देखिए गिलकी की सब्जी बता देते हैं।
जी।
गिलकी को छीलकर दोनों किनारे काट कर हाँ मेरे ख्याल से लौकी शायद बोलते हैं गिलकी को।
गिलकी को और भी कुछ कहते हैं ना, लौकी, कद्दू, या कद्दू नहीं, सफ़ेद वाली जो लौकी होती है, कहीं कई जगह उसको घिया कहते हैं गोल वाले को, है ना।
हाँ। हाँ। हाँ गोल वाला घिया होता है तो वही चीज़ है।
हाँ, लेकिन लगभग वही होती है सफ़ेद वाली। हाँ जी
और गिलकी को छीलकर दोनों किनारे काटकर बीच से चीरा लगाकर भरावन के लिए तैयार कर ले। भरावन का मसाला है भुनी मूंगफली का पाउडर, लाल मिर्च, हल्दी, नमक, गरम मसाला, थोड़ी शक्कर, अमचूर पाउडर, बारीक कटा प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्च का पेस्ट। अब प्लस इन सारे मसालों को अच्छे से मिला लें और गिलकी में दबाकर अच्छे से भर लें और दो या तीन लंबाई में काट लें। कढ़ाई में तेल डालकर राई, ज़ीरा का बघार लगा दें और सारी गिलकी डाल दें। मध्यम आंच पर ढककर रखकर पकाएं और सावधानी से बीच बीच में पलटते रहें। जब तक यह पक जाए तब जब ये पक जाए तब इसमें आप हरी धनिया डाल दें। तो वही बड़ी अच्छी सी सब्जी।
भाई। लेकिन आ, हमें नहीं लग रहा है कि गिलकी जो है वो लौकी होती है, क्योंकि छील कर दोनों किनारे काट कर बीच से चीरा लगाएं तो आ, मतलब इतनी मोटी होती है वो कि उसमें आप भरावन नहीं भर सकते।
जी। हम्म। हम्म।
ये कोई और सब्ज़ी होती है गिलकी, और दोनों किनारों को काट कर बीच से चीरा लगाएं तो ये कोई और सब्ज़ी है।
हम्म। हम्म।
तो भाई आप बताइएगा कि क्या है ये सब्ज़ी, इसका और भी कोई नाम है तो आप ज़रूर हमें लिख कर भेजिए, है ना।
जी बिल्कुल।
तो अभी हम कार्यक्रम में बता सकते हैं।
हम्म।
बहरहाल और क्या हम बताने वाले हैं, कुछ और मीठा ठंडा?
और हाँ बिल्कुल ठंडा बता देते हैं। एक बता देते हैं एप्पल खीरा मिक्स।
बिल्कुल।
तो इसमें क्या करना है कि सामग्री है एक खीरा, एक सेब, दो बड़ा चम्मच बारीक कटा धनिया, आधा नींबू का रस, एक उबला आलू, आधा कप मूंग अंकुरित, दो बड़े चम्मच भुने हुए मूंगफली के दाने, नमक, पिसी काली मिर्च स्वाद से। और अब क्या करना है बुआ इसमें कि इसकी विधि है कि खीरा सेब उसको आप छिलका हटा के खीरे का छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए।
हाँ। हम्म।
सेब को तो आप ऐसे ही काटेंगे छिलका सहित, बीजे हटा दीजिए अंदर के, और अंकुरित मूंग को थोड़े से पानी में आपको पका लेना है और पानी हटा देना है, आलू के टुकड़े कर लेने हैं और इन सबको एक बाउल में डाल के और जो भी सामग्री हमने बताई है, काली मिर्च है, ये मूंगफली के दाने, नमक वगैरह, वो सब मिला देना है। और ये इसको आप करीब दस से पंद्रह मिनट तक आप इसको फ्रिज में रख दीजिए, फिर ठंडा हो जाएगा, तब आप इसको खाएंगे ना एप्पल खीरा मिक्स, तो बहुत राहत देगा अंदर से खाने में।
हम्म।
तो जी।
तो भाई गिल, हाँ ये बहुत अच्छी बात है और इसको ज़रूर आप आजमाएं। गिलकी जो हम कह रहे थे पहले ही, ये तरोई है, इसको बहुत सारी जगह गलका कहते हैं, बहुत जगह जल मछली, जल तरोई कहते हैं, जल तरोई कहते हैं, तरोई कहते हैं।
जी। जल तरोई, जल तरोई याद आ गया था। जी जी जी।
उसमें खुरदुरी वाली भी आती है, सादी वाली भी आती है।
हम्म। जी।
तो ये भरवा बना सकते हैं आप, जो हमारे एक साथी ने लिखकर भेजा था।
हम्म, अब क्लियर हो गई वो चीज़, है ना?
तो हाँ जी हाँ बिल्कुल, वो लौकी नहीं होती है, गिलकी अलग चीज़ होती है।
तो हम्म।
तो भाई अ, समय ऐसा है कि हम हर समय शरबत पीते रहें तो भी कम है, है ना।
जी बिल्कुल।
सबसे आसान देखो भाई जो है ना नींबू की शिकंजी पी लीजिए।
जी।
अब जैसे वो हम सामान्य तौर पर शक्कर डालकर बनाते हैं, कुछ लोग उसमें थोड़ा शक्कर कम डालते हैं और साथ में थोड़ा सा काला नमक और भुना हुआ ज़ीरा भी डाल लेते हैं, उसका स्वाद थोड़ा सा अलग हो जाता है।
जी। हम्म।
और उसमें फिर आप क्या करें कि ताज़ी जो पुदीने की पत्तियां आती हैं, लेकिन वो थोड़ी ताज़ी होनी चाहिए, थोड़ी यानी कि बहुत मुरझाई हुई ना हो, थोड़ी कड़क होनी चाहिए।
जी बिल्कुल।
उसको आप एक मुट्ठी हाथ में ले लें, उसको हाथ से बस क्रश कर दें ना, दूसरी हथेली में जैसे नहीं हाथ में कुछ ऐसे अगर हम, हम दबा रहे हो तो बस ऐसे उसको दबा लें अपने हाथ से हथेली पे दूसरे हाथ से, और उसके बाद उसको क्रश करके और उस आप ग्लास में डाल दीजिए शरबत के।
हम्म। जी।
फिर देखिए उसकी खुशबू और उसकी ताज़गी जो है वो बिल्कुल अलग ही आनंद देगी।
क्या बात है। जी।
उसका जो है महक जो है और जो फ्रेशनेस आती है वो बिल्कुल अलग तरीके की होती है।
जी।
तो इस तरह से आप बना सकते हैं इसको भी घर में, है ना।
जी। बहुत अच्छी, बहुत अच्छा शरबत है ये बुआ।
हम्म। जी।
और बुआ एक नींबू का शरबत ऐसे भी हम लोग बनाते थे कि एक बोतल लेके उसमें कांच की, उसमें पूरे में शीशी भर, शीशी में चीनी भर देते थे पूरी ऊपर मुंह तक।
जी। जी।
फिर नींबू का रस खूब सारा छान के लिया और पूरी बोतल में भर दिया और उसको दस पंद्रह दिन धूप में रख दिया।
जी।
फिर उसके बाद वो पूरा घुल जाती थी चीनी।
हम्म।
फिर जब शरबत बनाना है तो एक दो चम्मच लिया और पानी डाला, बर्फ़ डाला, तैयार कर लिया।
हाँ, ये बात तो है। और ये जो है वो उस समय होता है, ज़ाहिर है कि जिस समय नींबू बहुत आ रहे हों तो इस तरह से बना कर रख लिया जाता है, और जब नींबू थोड़ा महंगा हो तब आप इसका प्रयोग करिए।
जी। जी। जी।
लेकिन जिस समय नींबू आ रहे हैं सामान्य तौर पर तो हम सीधे सीधे बना सकते हैं, है ना।
तब तो फिर बिल्कुल जी बुआ।
और ऐसे और भी बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। अब रिफ्रेशिंग ड्रिंक्स की बात आ रही है तो ओरेटो जो है वो थोड़ा अलग हटकर है। इसके लिए हमें सामग्री चाहिए एक कप टमाटर, और टमाटर का जूस चाहिए बेसिकली, तो इसका जूस ले लीजिए, और दो कप संतरे का जूस चाहिए, दोनों सामान्य ठंडा होना चाहिए। अब यह है कि दो तीन चुट, चुटकी जो है काली मिर्च पाउडर ले लीजिए आप, और नमक स्वाद के हिसाब से ले लीजिए, बर्फ़ के टुकड़े तो चाहिए ही, शरबत है तो, और एक कप जो है पुदीने की पत्ती कटी हुई ले लें, चीनी का, चीनी ले लें, उसका पाउडर होगा तो और अच्छा है। एक गिलास में संतरे का जूस डाल लीजिए, ऊपर से टोमेटो जूस मिला लीजिए, फिर नमक, काली मिर्च और चुटकी भर आप काली मिर्च डाल लीजिए, फिर बर्फ़ डालें, पुदीने की पत्तियाँ डाल दें। पुदीने की पत्तियाँ जो है वो आप चॉप भी कर सकती हैं थोड़ी थोड़ी, बहुत बारीक बारीक।
जी।
अच्छा, एक बात और है कि पुदीने की पत्ती काटना हो या धनिया की पत्ती काटना हो, कभी आप कैंची से काट कर देखेंगे तो आपको बड़ा मज़ा आएगा, बड़ी आसानी से कटता है और बहुत बारीक कट जाती है।
बहुत बारीक बहुत बारीक बारीक करते हैं। जी।
तो इसमें आप उस तरह से अगर डालेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा आपको। तो इसको डालकर और मिला लीजिए, फिर जैसा भी आपको शक्कर आदि कम ज़्यादा करना है तो उस हिसाब से कर लीजिए।
जी।
तो ये तैयार हो गया ओरेटो।
जी। और बुआ इसी के साथ देखिए समय बिल्कुल ख़त्म होने की उस पर आ गया है तो हम लोग विदा लेने की तरफ आगे बढ़ जाते हैं।
हम्म बिल्कुल बढ़ते हैं, लेकिन भाई जो हमने आज बताया है कि बच्चों को समर कैंप में भेजें तो किन किन चीज़ों का ख्याल रखें, इस एहतियात के साथ हम अब विदा लेना चाहते हैं आपसे।
जी। जी। तो सभी को Manjari Verma और नमस्कार।
प्यारी बुआ का नमस्कार।
विविध भारती।